हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा वीडियो में टॉपिक है वो है डॉग के खाने को लेकर कि हमारे डॉग ने अचानक से खाना पीना बंद कर दिया है या फिर कई दिनों से थोड़ा थोड़ा खा रहा था और अब बिल्कुल ही बंद कर दिया है, तो ऐसे में हमें क्या करना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली बात आती है कि हमने अपने डॉग की डिवॉर्मिंग भी की हुई है, लेकिन उसके बाद में भी हमारा dog khana nahi kha raha है। डिवॉर्मिंग करने के बाद भी अगर आपका dog khana nahi kha raha है तो उसके कई कारण हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी वीडियो में लास्ट तक बने रहिए ताकि आपको पूरी वीडियो अच्छे से समझ में आ सके और आपकी डॉग की और आपकी इससे हेल्प हो सके। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अगर अभी तक अगर हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे भी हमारे ऐसी ही वीडियो देखने को मिल सके और आपकी हेल्प हो सके। तो फ्रेंड्स, जानते हैं इसके खाना ना खाने का क्या कारण है। तो फ्रेंड्स, पहला आता है डॉग की एक्सरसाइज। क्या हम अपने डॉग की जो एक्सरसाइज है टाइम टू टाइम करा रहे हैं या नहीं? क्योंकि फ्रेंड्स, अगर हम अगर अपने डॉग की अगर एक्सरसाइज नहीं कराते हैं तो हमारा डॉग इससे खाना पीना भी बंद कर देता है और बहुत ही ज़्यादा सुस्त भी हो जाता है। क्योंकि जब हम उसकी एक्सरसाइज ही नहीं कराएंगे तो उसकी एनर्जी भी वेस्ट नहीं होती है, जिसके कारण उसे भूख भी नहीं लगती है कई बार। और फ्रेंड्स, इसका जो दूसरा कारण आता है वो है कि हम एक ही खाने को बार बार रिपीट कर रहे हैं, हम एक ही खाने को उसे बार बार दे रहे हैं और वो इस वजह से भी नहीं खा रहा है। ऐसा भी हो जाता है फ्रेंड्स कि डॉग को जो हम खाना दे रहे हैं, अगर उसमें अगर हम कुछ चेंज अगर नहीं करते हैं तो हमारा डॉग उस खाने को नहीं खाता है, एक समय के बाद उसे छोड़ने लगता है या फिर कम खाने लगता है। तीसरी बात आती है फ्रेंड्स, कैल्शियम मल्टीविटामिन। क्या हम अपने डॉग को कैल्शियम और मल्टीविटामिन दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, वो हमें ध्यान रखना है। हमें अपने डॉग को कैल्शियम और मल्टीविटामिन देना ही है, क्योंकि ये डॉग के लिए कैल्शियम मल्टीविटामिन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है और उसकी ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसके बाद में जो फ्रेंड्स अगला जो चौथा जो उसका कारण हो सकता है वो हो सकता है कहीं हमारे डॉग को फीवर तो नहीं है। तो फ्रेंड्स, ऐसे में हमें चेक करना है कि हमारे डॉग को फीवर है या नहीं है। तो या फिर हो सकता है वो किसी और मतलब से परेशानी हो या फिर कहीं उसके पेन वगैरह हो, इस वजह से भी नहीं खा रहा हो हमारा डॉग खाना। तो हमें अपने नज़दीकी vet से जाकर मिलना है और अपने डॉग का एक बार चेकअप ज़रूर कराना है, ताकि हमको पता लग सके कि हमारा डॉग जो है कहीं बीमार तो नहीं है, जिसके कारण से भी हमारा डॉग खाना पीना बंद कर देता है। तो फ्रेंड्स, हमें अपने डॉग की ये सारी बातों का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपका कोई भी अगर डाउट रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।